Hello students, next हम डिस्कस करेंगे क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है Exercise 3.2 के लिए। देखो यहाँ गिवन है इफ 22 अप्रैल 1970 को वेडनेसडे था, ठीक है। तो पहले गिवन कंडीशन एक मिनट मेंशन कर देता हूँ मैं, रेड ले लेते हैं स्टार्ट। ओके देखो 22 जो अप्रैल है उसको 1970 को आपके पास वेडनेसडे गिवन है, ठीक है सर, वेडनेसडे गिवन है। तो एक काम करते हैं अपन, सबसे पहले तो पूरे 1970 को कवर करते हैं। आपको 1970 से कहाँ तक जाना है, which will be D on the 31 October तक जाना है अपन को, सॉरी 31 मई 1999 तक पहुंचना है अपन को, ठीक है सर। तो इसका सबसे पहला कंसेप्ट क्या कहता है, सबसे पहले सर 1970 को पूरा कवर कर लेते हैं। कैसे कवर करेंगे बताता हूँ। अगर मैं 1970 को काउंट करूँ तो 1970 मुझे अप्रैल से शुरू करना है। कहाँ से शुरू करना है सर, हमें इसको अप्रैल से शुरू करना है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में चल रहे हैं अपन, है ना। ये वाला तरीके मैंने आपको बताया पहले क्वेश्चन में। अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, ठीक है सर, ये वाला बात क्लियर हो गया है अपने। ओके, अब अप्रैल के अंदर एक्चुअल में आपको पता है, मैं ये पंच वाला तरीका याद है आपको, अगर आप डेज वगैरह काउंट करने में दिक्कत है कि 31 है या 30 है, तो ये वाला पंच वाला तरीका याद रखो, जैन, फेब, मार्च, अप्रैल, जो नीचे आएगा उसमें 30 लेना है, जो ऊपर आएगा उसमें 31 लेना है, 31 लेना है। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, अप्रैल में कितने होते हैं, 30 डेज होते हैं। अप्रैल में कितने होते हैं आपके पास, 30 डेज होते हैं। लेकिन हमें 30 काउंट नहीं करना है, हमें 22 को छोड़ के आगे निकलना है, 22 को छोड़ के आगे निकलना है। 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30। कुछ समझ में आ रहा है? तो 8 डेज हो गए यहाँ पे ये, ठीक है सर। तो ये 8 ले लिया अपन ने। 30 के बाद मई में 31 होते हैं, आपको पता है, इसमें 30 होते हैं, 31 होते हैं, 31 होते हैं, फिर 30 होते हैं, फिर 31 होते हैं, फिर 30 होते हैं, फिर 31 होते हैं, ठीक है सर। अब आप इसके ऑड डेज बना लो। क्या बना रहा हूं मैं इसके ऑड डेज। ऑड डेज कैसे बनाता हूँ, इन वैल्यूज को आप डिवाइड करो 7 से, 7 से 8 को डिवाइड करोगे, रिमाइंडर जो बचेंगे वो आपके ऑड डे होंगे ना। ऑड डेज को मैं दूसरे वाले ब्लैक से लिख देता हूँ यहाँ पे, ऑल ब्लैक। तो कितना हो जाएगा, 7 1 जा 7, तो रिमाइंडर कितना बच गया आपके पास, 1 बच गया रिमाइंडर, ठीक है। 31 को 7 से डिवाइड करोगे, 7 4 जा 28, 29, 30, 31, 3 बच गया आपके पास रिमाइंडर। यहाँ 2 रिमाइंडर बचेगा, 7 से डिवाइड करेंगे तो ना, यहाँ 3 बचेगा, फिर यहाँ 3 बचेगा, यहाँ 2 बचेगा, यहाँ 3 बचेगा, यहाँ 2 बचेगा, यहाँ 3 बचेगा। इन सब का मैं सम निकाल रहा हूँ, कर दें ऐड इसको, ठीक है सर करो। 1 और 3 कितना हुआ, 4, 5, 6, 3, 9, 9, 9 और 3 कितना हो गया, 10, 12, 13, 14, 14 3 17, 17 और 3 कितना हो जाएगा आपके पास, 17, 20, 22।
22 ऑड डेज हो गए यहाँ पे, ठीक है सर। इसको अगर मैं सेवन से डिवाइड कर दूं, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, रिमाइंडर कितना बचेगा आपके पास सर? वन। तो यहाँ पे फाइनली मेरे पास वन ऑड डे आया है। मुझे बताओ इसमें किसी को कोई दिक्कत है तो बोलो। बिल्कुल इजी है, सेम कंसेप्ट है जो अपन पीछे से चल रहे थे, बिल्कुल लाइन से वही कंसेप्ट को आपको फॉलो करते हुए चलना है, ठीक है sir. Okay okay, one odd day आ गया, ठीक है सर। ये 1970 कवर कर लिया अपन ने। अब आगे देखते हैं अपन, 1970 अपने कवर कर लिया। अब आपको क्या करना है, 1972 से चलना है, नाइन सॉरी 1971 से चलना है, हाँ 1971, भाई 70 कंप्लीट हो गया, अब 1971 से स्टार्ट होगी आपकी गिनती, और कहां तक पहुंचेगी आपकी गिनती? 1998 तक पहुंचेगी आपकी गिनती, 1971 से 98 तक पहुंचेगी। अब आप बताओ इसमें एक्चुअल में टोटल ईयर्स कितने हुए? तो देखो ईयर काउंट करने के लिए आप इसको इसमें से माइनस मत कर देना, उससे फिर एक साल कम हो जाएगा। क्यों कम हो जाएगा? हमें 71 वाला ईयर भी तो काउंट करना है, मुझे पूरा 1971 भी चाहिए और 1998 भी चाहिए। तो 71 से देखो 80 तक 10 ईयर्स, फिर 90 तक 10 ईयर्स और फिर 98, कितने हो गए टोटल? ये 20 और ये 28 ईयर्स हो गए। ये बताओ समझ में आया क्या? और अगर इसमें से इसको माइनस करने वाला तरीका लोगे तो 27 ही बचेगा, इसलिए माइनस नहीं करते। माइनस करने का मतलब होता है एक साल कम हो गया इसमें से, है ना। तो हमें एक साल कम नहीं करना, हमें वो भी काउंट करना है 71 वाला भी, है ना। तो 71 से 98 में 28 ईयर्स हो गए। अब 28 ईयर्स के अंदर कितने लीप है और कितने जनरल ईयर वो पता करना पड़ेगा मुझे। तो क्या तरीका बताया था मैंने इसके लिए, आप इसको 4 से डिवाइड करो, फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, यहां तक समझ में आ रहा है? हाँ सर आ रहा है। फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, तो सेवन तो आपके पास लीप ईयर हो गए, सेवन तो आपके पास क्या हो गए भैया, लीप ईयर हो गए, ठीक है सर। और जो बची हुई वैल्यूज हैं आपके पास और बचे हुए जो ईयर्स हैं, अब बचे हुए ईयर कैसे पता रहेंगे? सेवन को, सेवन ईयर्स को जो है ट्वेंटी एट में से आप माइनस कर दो, सेवन को जो है ट्वेंटी एट में से आप माइनस कर दो, सेवन को ट्वेंटी एट में से माइनस करोगे कितना बचेगा आपके पास? ट्वेंटी वन जो है वो जनरल ईयर्स बचेंगे, ट्वेंटी वन जो है वो आपके पास क्या बचेंगे? General year. अब देखो मेरी बात सुनो, एक तो तरीका ये है हमारा बिल्कुल जो अपन हमेशा से यूज कर रहे हैं, ये मतलब एकदम बेस्ट तरीका होता है हमारे पास, ठीक है, सबसे बेस्ट तरीका है। तो मेरी बात सुनो, अगर मैं इसकी जगह ऐसा करता कि 1971 से काउंट करता, 71, 72, 73, 74, 75, 76 लाइक that, ऐसे करके 98 तक पहुंच जाता, और उन ईयर्स में आप चेक कर सकते हो कौन सा लीप ईयर है कौन सा जनरल है। 4 से डिवाइड करके चेक करते हैं, 4 से डिविजिबल अगर कंप्लीटली हो जाएगा तो लीप ईयर हो जाएगा, नहीं होगा तो जनरल ईयर हो जाएगा, ऐसे करके पता कर सकते हो। बाकी ये डायरेक्ट तरीका है मेरे हिसाब से, ठीक है। फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, यहाँ तक क्लियर है, ठीक है सर। आगे बढ़ सकते हैं, बिल्कुल बढ़ सकते हैं सर। अब आपको पता है मुझे अगर ऑड डेज पता करना है, अगर मुझे ऑड डेज पता करने हैं तो मैं क्या करूंगा सर, मुझे ऑड डेज पता करने हैं तो मैं क्या करूंगा, लीप ईयर के अंदर जो है हर एक ईयर के ना टू ऑड डे होते हैं तो मल्टीप्लाई बाय टू होगा, और जनरल ईयर को मल्टीप्लाई बाय वन करते हैं तो कितना हो जाएगा, सेवन टू ज़ा fourteen, twenty one. Finally we got how much, two और वन थ्री और फोर और वन फाइव ऑड डेज। ठीक है सर, अगर मैं इसको डिवाइड बाय सेवन कर देता हूं, अगर मैं इसको डिवाइड बाय सेवन कर देता हूं तो कितना हो जाएगा, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। भाई सेवन की टेबल आती है आपको, ठीक है सर। यहां तक देखो, ये आपने सेवन लीप ईयर थे, लीप ईयर को अपन ने टू से मल्टीप्लाई किया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन आया, ट्वेंटी वन आपके जनरल ईयर थे, जनरल ईयर का मतलब है ओनली वन ऑड डे रहेगा और उसको मल्टीप्लाई करूंगा ट्वेंटी वन वन ज़ा ट्वेंटी वन। ठीक है, ठीक है सर, ये बात समझ में आ गई हमारे। अब क्या करना है, इन दोनों को ऐड करेंगे, टेन ट्वेंटी थर्टी और thirty five, thirty five odd days होगा। इसको अगर मैं सेवन से डिवाइड करूँ तो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, रिमाइंडर कितना बचा, zero, zero odd days, zero odd days. मुझे बताओ यहाँ तक किसी को कोई डाउट है क्या, क्लियर है यहाँ तक? ठीक है सर, आगे बढ़ सकते हैं अपन, बिल्कुल बढ़ सकते हैं। जीरो ऑड डे हो गया आपके पास फाइनली। अब ये भी समझ में आ गया अपना कंसेप्ट। अब लास्ट वाले कंसेप्ट पे आते हैं अपन, है ना, लास्ट वाले कंसेप्ट। देखो कितने सारे कंसेप्ट हो गए अपने पास। मैं लाइंस खींच रहा हूँ अलग अलग, ये अलग पार्ट है, ये अलग पार्ट है। और अब आते हैं अपना तीसरा और आखिरी वाला पार्ट। देखो 98 तक पहुंच गए, अब मुझे 99 तक पहुंचना है। अब 99 तक कैसे पहुंचूंगा मैं, देखना 1999 तक मैं कैसे पहुंचूंगा। इसके लिए सर मुझे शुरुआत करनी है मेरे जैन से, जैन, फैब, मार्च, अप्रैल, मई। सबसे पहले तो ये चेक करो कि ये जो है 1999 ये लीप ईयर है कि जनरल ईयर है। सर डिवाइड करके देखते हैं, लास्ट के फोर डिजिट को साफ ही दिख रहा है सर, नहीं होगा फोर से डिवाइड, फोर वन ज़ा फोर, फाइव नाइन नहीं होगा फोर से डिवाइड, तो भैया ये आपका जनरल ईयर है। जनरल ईयर जो होता है उसमें फैब कितना रहेगा, ट्वेंटी एट डेज का रहेगा, ट्वेंटी एट, ये थर्टी वन रहेगा, फिर थर्टी वन हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है सर, फिर थर्टी हो जाएगा। और मई में मुझे कहाँ तक पहुंचना है, मुझे थर्टी वन तक ही पहुंचना है पूरा कंप्लीटली। समझ गए, समझ गए। इनके ऑड डेज लिखो अब आप, ऑड डेज कैसे लिखोगे साहब, आ जाइए, बिल्कुल आ जाइए। थर्टी वन है, ऑड डे कितने निकलेंगे, थ्री, ट्वेंटी एट है, ऑड डे कितने निकलेगा, जीरो, सेवन फोर से ट्वेंटी एट हो गया तो जीरो बचा रिमाइंडर। यहाँ पे फिर थ्री, यहाँ पे फिर टू, यहाँ पे फिर थ्री। अब इसका आप सम कर दो, थ्री थ्री नाइन हो जाएगा, सॉरी थ्री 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 तीनों मिला के नाइन हो जाएगा, टेन इलेवन।
अगर मैं इसको डिवाइड कर देता हूं, किससे डिवाइड करना है मुझे इसको, अगर मैं इसको डिवाइड कर देता हूं, किससे डिवाइड करेंगे हम इसको, सेवन से। अगर हम इसको डिवाइड कर देते हैं सेवन से तो हमारे पास कितना बचेगा, सेवन वन जा सेवन वन जा सेवन हो गया आपके पास, बिल्कुल सर सेवन वन जा सेवन हो गया। रिमाइंडर कितना बचा वो उस पर नजर रखो सर, रिमाइंडर बचा फोर, सेवन वन जा सेवन, रिमाइंडर कितना बचा फोर ऑड डेज। अब आपका क्वेश्चन जो है आखिरी पड़ाव पर आ चुका है, बस आपको थोड़ा सा फोकस करना है अपने ऑड डेज। अब देखो कितने ऑड डे हो गए, वन तो ये हो गया ऑड डे ऊपर वाले के लिए, कहां से 1970 वाले के लिए, 71 से 98 वाले में जीरो ऑड डेज हो गए, इस पे स्टार बना रहा हूं मैं, और ये फोर ऑड डेज हो गए इस वाले के, समझ गए। अब सारे ऑड डेज को आप सम कर दो। नेक्स्ट वाले स्लाइड पे आ रहा हूं, इसको एक बार आप पॉज करके कॉपी कर लेना, ठीक है। मैंने नेक्स्ट वाली स्लाइड पे चल रहा हूँ। टोटल ऑड डेज देखो, पहले तो वन है, फिर जीरो है, और फिर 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 फोर, कितना हो गया, फाइव ऑड डेज हो गए ये, फाइव ऑड डेज हो गए ये। अब आपको करना क्या है, कुछ नहीं करना, आपको सिर्फ ये फोकस करना है कि जब अपन जो वेडनेसडे से अपनी गिनती थी ना, वेडनेसडे के बाद आपको फाइव डेज काउंट करना है, वेडनेसडे के बाद आपको फाइव डेज काउंट करना है। वेडनेसडे आ गया आपके पास, हाँ सर आ गया वेडनेसडे। वेडनेसडे के बाद क्या आता है देखो, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे और मंडे, और मंडे, यानी कि थर्टी फर्स्ट मई 1999 को जो है फिफ्थ वाला ऑड डे होगा, यानी वेडनेसडे के बाद से काउंट करेंगे हम इसको। तो हम इसके अंदर क्या लिख देते हैं, मंडे लिख देते हैं। बताओ समझ में आया क्या? मंडे ऑन थर्टी फर्स्ट मई 1999, ये आपका आंसर हो चुका है। और कोई डाउट लगे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो यार प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.